जिन लोगों को नोटिफिकेशन मिल चुका है उन सब इस रिक्वेस्ट की एक बार यहां पर कॉमेंट कर दें आप लोग की यहां पर आप लोग देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर रेलवे प्रैक्टिस सेट नमबर फोर स्टेडी फोर सिविल सर्विसेस और आप लोग अगर मेरी अवाद सुन पा रहे हैं तो फिर यहां पर कॉमेंट कर दें जहांगीर शेक गुड़ इवनिंग और सरस्वती विद्या क्लासेस भी आ चुके हैं सकें और हम लोग शुरुवात कर सकें बिना देर किये सौम्य कुमारी ठीक है आवाज आ रही है तो फिर हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं आप लोग प्लीज लाइक कर दें अटलिस इस वीडियो को देबो लीना रॉय कुड इवनिंग आशाराम वर्मा कुड इवनिंग कृष्णा यादव हेलो चंदन कुमार कुड इवनिंग और पचास कोमेंट्स जैसे ही होते मैं आपर स्टार्ट कर देता हूं कुश्चन्स को बताना और बफरिंग हो रहा है जहांगीर शेख बफरिंग एक सेगंड कि जैस्विनी निशाद हेलो अभी भी बफरिंग कर रहा है या फिर अब क्लियर है प्रॉब्लम क्या आ रही है आप बताएं जल्दी से तो हो सकता है मुसे रिजॉल्व कर सकें आपर बफरिंग हो रही है अभी ठीक है ना बिल्कुल शुरू करें इसको फिर तो दोस्तों एक न्यूज आपको देनी है बहुत जादे इंपॉर्टेंट यहाँ पर अब क्लियर है तो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं उससे पहले एक चीज़ यहाँ पर जरूर देख लीजिए आप लोग कि यह जो है हमारा रेलवे एक्जाइम्स का ग्रूप इसको आप लोग जरूर जोइन कर लीजिए अभी के अभी तुरंत यहाँ पर इस एट दरेट रेलवे ग्यान आप लोग जो है अपने टेलिग्राम पर डाल देना तो यहाँ पर आप जोइन कर हो जाओगे इस क्रूप से और इसको जोइन होने पर आपको क्या होगा कि आपको PDF मिल जाएगी एक चीज और एंसर की भी मिल जाएगी इस पर्टिकुलर टेस्ट की और पिछले टेस्ट की PDF भी मैंने तुरंत शेयर कर दी थी जो लोग यहाँ पर जोइन किये हुए हैं वो लोग एक बा पर कंफर्म करने कि PDF आपको मिल चुकी या फिर नहीं और यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें भी शेयर होती रहेंगी अभी हम लोगों ने मैट्स का भी स्टार्ट किया है मैट्स के क्वेश्चन्स यहाँ पर कुछ डाले जाएंगे और प्लस वीडियो भी मैट्स का मैट्स का पर अब हम अपने टेस्स को स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पर तो दोस्तों यह अब क्वेश्चन्स यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पर कितने लोग हम से जुड़ चुके हैं तो बिना देर की दोस्तों यहाँ पर अब स्टार्ट कर लेते हैं पहला कोश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा इसका एंसर दीजी आप लोग प्रिज्म से गुजरने पर प्रकास का कौन सरंग सबसे अधिक विचलन दरसाता है बताईए इसका एंसर बता दिए आप लोग यहां पर इसका एंसर क्या होगा पहले का एंसर क्या होगा जल्दी से बताईए यहां पर पहले का एंसर लोग बैंग नी दे रहे हैं बैंग नी बिल्कुल सही एंसर है अब हम लोग आगे बढ़ते हैं दूसरे question का एंसर बताईए यहां पर केवल 20 सेकेंड मिलेंगे GK के questions के लिए आज ज्यादा समय यहां पर नहीं दिया जाएगा आपको what is the best suited material for the manufacture or the making of transformers stainless steel, soft steel, hard steel या फिर soft iron तुरंत इसका एंसर बताईए यहां पर दूसरे का क्या answer होगा दूसरे का एंसर यहां पर RN राज ने दिया है 2 का D, विकास्तिवारी 2 का D और यहां पर D सही है soft iron से हम लोग बनाते हैं transformer एक बहु भुच के आंत्रिक कोडों का योग निम्न में से किसके बराबर होता है n-2, 360, n-3, 180, n-2, 180, या फिर n-2, 180 3 का क्या होगा question number 3 का answer question number 3 का answer होगा option C, मुस्कान गुपता ने सबसे पहले सबसे सही जवाब दिया यहां पर 3 का answer होगा दोस्तों C 4 का क्या answer होगा हाल ही में किसको बांगलादेश के मुख हिने आया धीस के रूप में न्यूक्त किया गया है बांगलादेश के chief justice का नाम और 14 का answer बता दीजिए यहां पर आप लोग और मैं comments को hide कर दे रहा हूँ ताकि आपको questions अच्छे से दिखें यहां पर 14 का answer होगा दोस्तों D यहां पर और सईद मौमूद हुसैन इसका answer होगा नवीन कुमार आपने सबसे पहले इसका सही जवाब दिया है sweet power 9 आपने 4 का D लगाया है और जिन लोगोंने 4 का D लगाया है उन्हें सभी का सही है भाकी का नहीं सही है आगे बढ़ते हैं हम लोग यहां पर 15 का answer दे दिजिए यहां पर who has launched a SMAP satellite that measures the humidity in the soil and inspects the earth SMAP satellite जो प्रत्वी पर मिट्टी में नमी कुमापने और परीक्षन का कार्य करती है इसे किस ने launch किया 5th का answer बताईए यहां पर 5th का answer होगा दोस्तों यहां पर 5th का answer होगा जो लोग नए जुड़ चुके उन सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज एक बार लाइक कर दे इस वीडियो को 38 लोग यहां पर देख रहे हैं मगर 8 लोग उने के वह लाइक किया हुआ है सभी लोग पहले लाइक कर दे यहां पर तुरंत 5th का answer होगा दोस्तों बी यहां पर इस रो इसका answer होगा दीपक कुमार ने सही जवाब दिया स्वजन सरकार ने सही जवाब दिया और आगे बढ़ते हैं हम लोग यहां पर इस question का answer दीजिए एक टैंक में दो छेद हैं पहला छेद टैंक को अकेला 21 मिनिट में खाली कर देता है एक टैंक में दो छेद हैं पहला छेद टैंक को 21 मिनिट में खाली करता है दूसरा छेद टैंक को अकेला 7 मिनिट में खाली करता है या दिरिसाओ निशिदर से हो रहा है तो दोनो चिदर के दवारा टैंक खाली होने में कितना समय लगेगा Question number 6 का answer क्या होगा? Q6 का answer बहुत सारे लोग यहां पर दे रहे हैं, RN राज दे चुके हैं और Q6 का answer हो दोस्तों यहां पर option यहां पर buffering को रही है कुछ लोग बता रहे हैं क्या सभी को buffer कर रहा है या फिर केवल कुछ लोगों को दिक्कत आ रही है Q6 का answer हो दोस्तों option D और यहां पर प्रिती मिश्राप कभी सही है, आरेन राजा आप कभी सही था, जिन लोगों ने 6 का D लगाया, उन सभी का सही है, 7 का एंसर बताईए यहां पर, एक वस्तु के विक्रे मूल में 8 प्रतीज़त के लाप पर रुपे 3 का अंतर है, तो दोनों विक्रे मूलियों का अ Q7 का एंसर बताईए यहां पर, Q7 का एंसर होगा, Q7 का होगा, एंसर, नंबर, Q7 का एंसर यहां पर लोग B दे रहे हैं, कुछ लोग A दे रहे हैं, Q7 का एंसर होगा दोस्तों, यहां पर, ऑप्शन, Q7 का एंसर होगा, दोस्तों, आप्शन, नंबर, बी और आगे बढ़ते हैं, यहां पर, 8th Q7 का एंसर बताईए यहां पर, और यहां पर सिरीज को पूरा करना है, बहुत सिंपल सी बात है, यहां पर सीक्वेंस पूरा करना है, Q8 का एंसर क्या होगा, Q8 Q8 कैंसर होगा, दोस्तों, यहां पर, आप्शन, Q8 कैंसर यहां पर, आप्शन, बी होगा, ते जस्विनिन साद आप कभी सही है, Q9 का एंसर होगा, दोस्तों, यहां पर, Q9 का एंसर आप लोग बता दीजिए, यहां पर, Q9 का एंसर यहां पर क्या होगा, Q9 का एंसर होगा, दोस्तों, यहां पर, Q9 का सही एंसर बताईए, यहां पर, Q9 का एंसर होगा, दोस्तों, यहां पर, यहां पर, The Lahore conspiracy case was registered against whom, लाहोर सनेंत्र मामला किसके विर्युद्ध दर्ज हुआ था, Q10 का एंसर क्या होगा, Q10 का एंसर होगा, दोस्तों, आपर, option B, भगत सिंग इसका सही एंसर है, अमित यादव आपका सही जवाब है, अब बिना देर किये, दोस्तों, आगे बढ़ते हैं आपर, Q11, सुधा कर्माकर का हाल ही में निधन हो गया वै क्या थी, सुधा कर्माकर, Q11, Q11, Q11 का एंसर क्या होगा, Q11 का एंसर होगा, दोस्तों, यहाँ पर, option number C, और राहुल कुमार गुपता ने C लिखा है, शायद इसी के लिए लिखा है, और यहाँ पर एथलीट नहीं होगा, ग्यारवें का एंसर होगा, दोस्तों, option number C, एक्ट्रिस, इसका एंसर बताईए, question number 12, यह उधार लेते हैं कि श्री निक्षी, 5 प्रतिसत की वार्षिक ब्याज की दर पर 2000 रुपए, दो वर्ष के लिए चक्रवर्धी ब्याज क्या होगा, जबकि ब्याज वार्षिक सहियों जित होती है, compound interest यहाँ पर बताना है, इसका एंसर बता दीजिए यहाँ पर, सबसे पहले यहाँ पर सही एंसर दिया है, आपका कमेंट यहाँ पर दिख रहा है स्क्रीन पर, तेज़स्वरिन निसात का एंसर यहाँ पर सही है, बार्वे का एंसर होगा दोस्तों, option number A, तेरवें का बताईए यहां पर तेरवें का एंसर होगा हरियाणा में सुविख्यात पक्छी विहार कौन सा है bird sanctuary कहाँ पर है हरियाणा में तेरवें का एंसर होगा दोस्तों यहां पर option number तेरवे का एंसर यहाँ पर बताएं आप लोग तेरवे का एंसर सबसे पहले जवाब दिया है यहाँ पर तेरवे का एंसर होगा यहाँ पर ए सुल्तानपूर होगा और ज्यादातर लोगों का जवाब यहाँ पर सही है चौदे का answer बताइए, चौदवे का, तेरवे का A है, चौदवे का answer बताइए, आप लोग यहाँ पर, फूलों और बीजों को विभिन प्रकार के, आकर्शक रंग कौन प्रदान करता है, लूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट या फिर गल्गी का इओ, प्रॉद्वें का सही एंसरों को दोस्तों यहां पर प्रॉद्वें का सही एंसरों को दोस्तों यहां पर प्रॉद्वें का सही एंसरों को दोस्तों यहां पर ऑप्शन नंबर बी क्रोमो प्लास्ट की वज़े से होता है कलर पंद्रॉद्वें का एंसर बता दीजिए यहां पर पंद्रॉद्वें का एंसर क्या होगा 20 डिग्री पर, 15 एक एंसर, 15 एक एंसर क्या होगा, 15 एक एंसर यहां पर लोग D दे रहे हैं, आरेन राज D, अनिस शर्मा D, सोनू मीरा D, और आप सभी तीनों का एंसर सही है यहां पर, जिन लोगों ने 15 का D लगाया है, उन सभी का एंसर सही है, एक डेटा के सेट का गुणांक 64 है, तो मानक विचलन ग्याद करना है, कोफिशियंट ऑफ ए सेट ऑफ डेटा इस 64, देन फाइंड दा स्टेंडर्ड डेविएशन, कोश्चन नमबर 16 का एंसर, जल्दी से बताएं, कोश्चन नमबर 16 का एंसर हो को दोस्तों यहां पर, कोश्चन नमबर 17 का एंसर होगा दोस्तों यहां पर, नहां कुमारी 16 का एड ही होगा, और जिन लोगों ने यहां पर, शोल्वें का एंसर जल्दी से बताएं यहां पर, शोल्वें का एंसर दिरगेश कुमार B दे रहे हैं, सोल्वे का एंसर दे बोली न रोय ने B दिया है और जिन लोगों ने B दिया है उन सभी का एंसर सही होगा और इसका सही एंसर होगा दोस्तों option number B निखिल राज आपका भी सही है आगे बढ़ते हैं आपर स्कूल वर्दी की जोड़ी की सूची कीमत 180 रुपए है इसकी कीमत छूट के बाद 153 रुपए है तो छूट की दर क्या होगी बताइए इसको बहुत सरलसा है ये छूट की दर क्या होगी question number 17 का एंसर क्या होगा question number 17 का एंसर आस्तोस पांडे सी दे रहे है तेजस्वनी निसाथ 17 का सी रितू अर्मा 15 पर हैं अभी 15 का डी लगा रही है वो और उनका सही है 15 का डी ही था सत्रमे का एंसर बताइए आप लोग सत्रमे का एंसर को दोस्तों याप पर option number C होगा इसका 15 परसेंट का होगा अर्थारमffentlich का एंसर अनीता ने एक व्यक्ति का परिचे अपनी मां के भाई के पुत्र के रूप में कराया उस व्यक्ति के साथ अनीता का संबंद किस प्रकार से है अनीता ने एक व्यक्ति का परिचे अपनी मा के भाई के पुत्र के रूप में कराया बहुत सरल साई है बहुत सी ज़्यादा सरल है इसमें तो आपको सोचने की जरूरत नहीं होगी अठारवे का एंसर तुरंद बताईए अठारवे का एंसर सबसे पहले आ गया है दिनेश कुमार का उन्होंने ए लगाया है और उनका एंसर यहां पर सही है राजकुमार जैस्वाल, राजकुमार जैस्वाल और आर्जन राज ने भी 18 का ए लगाया दोनों का सही है आगे बढ़ते हैं यहां पर समविधान की व्याख्या कौन करता है इसका एंसर बताईए आप लोग समविधान की व्याख्या कौन करता है Who defines the constitution Legislature, Executive, Judiciary या फिर President 19 का एंसर अगो दोस्तों यहां पर 19 का एंसर यहां पर Judiciary होगा और आर्जन राज ने यहां पर सबसे पहले सही जवाब दिया पवन यादाओ आपका भी सही, चंदुकुमार, नेहा कुमारी आपका भी सही है और जितने लोग हमारे साथ जोड़ चुके उन सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार वीडियो को लाइक कर दीजे यहां पर 20 का एंसर क्या होगा question number 20 का एंसर होगो दोस्तों यापर option number who is related to accidental floods flutter storm, tsunami, cyclonic storm या फिर tornado accidental floods 20 का एंसर होगो दोस्तों यापर आशराम वर्मा B दे रहे हैं और अजीत कुमार मीडा भी B दे रहे हैं 20 का एंसर B आ रहा है जाज़ातर और B यहां पर सही एंसर होगा चक्रवाती तूफान की वज़े से आकस्मिक बाढ़ाती है और बिना देर की आगे बढ़ते हैं यहां पर आका उस्तिक साइन्स की से रिलेटेड है बहुत सिंपल बहुत ही ज़्यादा सिंपल तुरंत इसको बताएं ध्वनी से संबंदित है जलवायू से संबंदित है धातू से संबंदित है या फिर प्रकास से संबंदित है तुरंद बताईए इसको 21-वे का एंसर 21-वे का एंसर जो भी बताएगा पहले यहाँ पर फिर मैं आगे बढ़ जाओंगा यहाँ पर चंदु कुमार यहाँ राइट तो हाँ आपका सही होगा यहाँ पर अगर आपके सही उप्शन लगाया है 21-वे कैंसर होगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नमबर बी आरेन राजा आपने दिया और दिर्गेश कुमार आपने दिया उमेश कुमार यादो 21 कभी जी हाँ यहाँ पर फोनिक सही एंसर होगा ध्वनी से संबंदित 22 forum क्या होगा भारत के पहले रेडियो उत्सबु का आ ये ओजिन आन पर होगा रेडियो उत्सबु 22 forum क्या होगा 22 forum कांषर हो जाएगा याहँ पर आप्ष्ण नम्बर 22 puesto answer जाएगा यहाँ पर आप्ष्ण नम्बर 22 वे का answer यहाँ पर होगा option number B नई दिल्ली इसका सही answer होगा 23 वे का answer बताईए आप लोग question number 23 सयूक्त राष्ट्र सैक्षिक वैग्यानिक और सानस्कृतिक संगठन का मुख्याले कहां पर है UNESCO के मुख्याले आपको बताना है तुरंद बताईए इसके 23 वे का answer को यहाँ पर option number A और Paris में है 24 वे का एक व्यक्ति लिफ्ट के अंदर वजन पैमाना पर खड़ा है और लिफ्ट उपर की तरफ तेजी से चलना शुरू करती है तो क्या होगा पैमाना वजन अधिक दिखाएगा पैमाना वजन कम दिखाएगा पैमाना शून दिखाएगा या फिर या फिर कोई भी डिफ्लेक्शन वहां का पैमाना या फिर कह सकते हैं स्केल शून नहीं करेगा कॉमेंट साइड कर दे रहा हूं तो आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिए यहां पर इसको आप लोग पढ़ लेंगे और फिर आंसर दे सकेंगे 24 वे का एंसर क्या होगा सारे स्टेटमेंट साराम से पढ़ लीजिए फिर यहां पर बताईए A, B, C, D कौन सा होगा कॉस्चन नमबर 24 का सबसे पहले एंसर आया है अमित कुमार की तरफ से और इनका एंसर है दोस्तों A और स्केल विल शो मोर यानि कि वजन जादा दिखाएगा अगर तेजी से लिफ्ट चलना शुरू कर देती है उपर इसको इसका मीडियन निकालना है दोस्तों इसका मीडियन आप लोग निकाल दीजी जल्दी से मीडियन क्या होगा 25 का एंसर 25 5,4,10,3,3,7,4,4,6,5 इसकी माधिका ग्याद करना है 25 का एंसर क्या होगा 25 का एंसर 25 का एंसर 25 कुछ लोग यहां पर C दे रहे हैं आस्तोस पांडे C, दिरिगेश कुमार C दे रहे हैं 25 का एंसर होगा दोस्तों यहां पर ऑप्शन नंबर B सही होगा जिन लोगों ने B दिया है 25 का उनका सही है बांकियों का नहीं सही है सोनु कुमार आपका सही है आउनली बेस्ट सॉंग आपका भी सही है प्रमोद एक बस 15 प्रतीसत की हानी पर इतने रुपें बेचता है बाइस सु पचास में उसे 15 प्रतीसत का लाब लेने के लिए बस को कितनी कीमत पर मेचना होगा कितने की कीमत पर मेचना होगा उसे वो 26 में कैंसर हो जाएगा दोस्तों यहां पर आप्शन नमबर 26 में का एंसर यहां पर जो लोग A दे रहें उनका नहीं सही है सही एंसर इसका दीजिए यहां पर 26 का सही एंसरों को दोस्तों यहां पर आप्शन नमबर कोशन नमबर 26 का सही एंसरों को दोस्तों आप्शन नमबर D 3450 रुपे में इसको बेचना होगा अगर 15% कलाब चाहिए हीमोफेलिया किसका उधारन है तुरंद बताईए इसको हीमोफेलिया किस से होता है जिन लोगों ने 26 कड़ी लगाया उन सभी का सही एक बार बता दू अमित कुमार अमित कुमार नहीं 26 कड़ी सही एंसर है निखिल राज आपका सही है यहाँ पर 26 कड़ी होगा 27 का एंसर तुरंद बताईए हीमोफेलिया किसका उधारन है डू टू लैक आफ यानि कि कमी के कारण किसी चीज की किसी पोशक्तत्व की कमी कारण जेनिटिक है संक्रामक है या फिर व्योवसाय संबंध ही है 27 का एंसर हो को दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नमबर बी यहाँ पर चंदु कुमार आपका सही है हरिडिट्री डिसीड है और अनुवानशिक रोग जिसको हिंदी में कहते हैं आगे बढ़ जाते हैं आपर जी एस लवी का पूरा नाम क्या है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन नमबर 28 27 का एंसर है बी और जिन लोगों ने बी लगाया उन सभी का सही है 28 नमबर क्वेश्चन क्वेश्चन नमबर 28 का एंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नमबर एज जियो सिंक्रोनस सेट्रिलाइट लॉंच विकल इसका फुल फॉर्म होगा बिना देर की आगे बढ़ते हैं यहाँ पर 29 का एंसर बताईए को उसी बाठ नियंतरन और सिचाई परियोजना कहां की है देवराज यादो हाए और जो लोग अभी जुड़ें उन सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार वीडियो को लाइक कर दीजे तुरंत और नेहा कुमारी 38 का एंसर दे रही है यहाँ पर और जबकि हम लोग 38 पर है नहीं कुश्चन पर 39 का एंसर क्या होगा 39 का यहाँ पर एंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number D बिहार में है कोसी flood control and irrigation project तीस्वें का एंसर बताईए यहाँ पर जिसने चंद्र सेखर आजात क्रशी और प्रियोध्योगी की विद्यालय कानपूर में अंतर राष्ट्री सम्मेलन एग्रो जोन 2018 और एग्री एक्स पेस्पा 2018 का उध्धाटन किया वे कौन तीस्वें का सही एंसर तीस्वें का सही एंसर हो जाएका दोस्तों याप पर option number पिर शुषी प्रिये दर्षनी आपका विश्ए दीपक आपका विश्ए न्यतासा आपका गलत और तीस्वे का एंशर हो जाएकगा दोस्तों option number a अभी हाल ही में नेपाल के नय प्रधानमंत्री कौन बने हैं कि नेपाल के नय प्रधान मंत्री question number 31 ध्यान रहे हैं दोस्तों यहाँ पर प्रधान मंत्री प्राइम मिनिस्टर पूँछ रहा हूं मैं राष्ट पती नहीं पूछ रहा हूं question number 31 का answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number A हो जाएगा यहाँ पर question number 31 का answer गया होगा कुछ लोग A दे रहे हैं कुछ लोग C दे रहे हैं सही answer दीजिए आपर आप लोग यह बता ही हैं आपर कि lag कर रहा है क्या comments lag होके आ रहे हैं ऐसा है क्या question number 31 को देखते हैं अभी question number 32 का answer बताईए आप लोग यहाँ पर disk operating system मैंने गलत बताने DOS का पूर्ण रूप क्या होगा full form of DOS question number 32 और यहाँ पर 31 cancer होके दोस्तों यहाँ पर केपी शर्मा ओली होगा इस cancer 32 का answer बताईए 32 का answer होके दोस्तों option number C disk operating system होगा 33 का बताईए उस संख्या का मान ग्याद करें जिसको उसी संख्या के साथ 13 बार जोडने पर 98 प्राप्त होता है find the value of the number which is received by adding 13 times the same number to 98 उसी संख्या के साथ 13 बार जोडने पर 98 इसका answer क्या होगा 33 का answer बताएं आप लोग क्या सभी को buffer कर रहा है 33 का answer क्या होगा 33 का answer होगा दोस्तों यहाँ पर C होगा और शशी प्रियदर्शनी का सही है यहाँ पर और 7 होगा यहाँ पर आप लोगों से request है कि प्लीज option मत बताया करें यह बताया करें कि 33 का B होगा 31 का C होगा इस तरह से बताया करें चोंतीस स्ट्रोक किस से संबंदीत है ग्लाइडिंग और टर्टल स्ट्रोक किस से संबंदीत है स्विंग से होकी से रगभी से या फिर कराटे से चोंतीस वे का एंसर क्या होगा 34 का एंसर होगा दोस्तों option number ए रियाज हमत का एंसर आ गया और मैं यहाँ पर आगे बढ़ जाओंगा अनीश स्वर्मा का भी सही है 25 का एंसर बताईए 35 का एंसर बताईए दो संख्याओं का अनुपास दो बटे तीन है और उनका मासा तीन है तो उनका लासा ग्याद करना है दे रेशी ओफ टू नंबर सिस टू बाइटू इस टू थी एंड देर HCF is 3 then find the LCM अश्वनी यादो आप एंसर करेंगे तो हम सभी का नाम लेंगे और बलकि नाम लेने से कोई मतलब नहीं होता है आपकी प्रैक्टिस के लिए है ये टेस्ट लाइव 35 का एंसर क्या होगा 35 का एंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर आप्शन नंबर A और संदीब कुमार का एंसर आ गया शिवम शर्मा का भी एंसर सही है 35 का A होगा प्रजवल गुपता सोनु कुमार और आगे बढ़ जाते हैं यहाँ पर आंतरिक उर्जा की संकल्पना उश्मा गीतिकी के किस नियम के समान है What principle of thermodynamics meets the concept of internal energy Zero point, first rule, second rule या फिर्ध रूल What principle of thermodynamics meets the concept of internal energy Internal energy के बारे में thermodynamics के किस नियम में बताया गया है 36 में का सही answer क्या होगा 36 में का सही answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number 36 में का answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number B first law of thernamon dynamics में बात बताई गई है आगे बढ़ते विश्व का प्रतेक पदार्थ अत्यंत सूच्म करणों से मिलकर बना है who said this first Dalton, Carnard, Rutherford या फिर Avogadro every substance in this world is made up of very fine particle 37 में का answer क्या होगा 37 में का answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number 37 में का answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number B और यहाँ पर कनाद ने बताया था इसको सबसे पहले सरगासो समुद्र का नाम पड़ा है फंजाई के कारण आवरत बीजियों के कारण सहवालों के कारण या फिर ब्रायोफाइटक कारण सरगासो C 37 के का answer होगा यह awareness प्यादारीत है अगर आपको थोड़ा भी मालुम है तो आप दे सकते हैं इसको 38 का answer लाल बाबू यादो दे रहे हैं C और 38 का answer संदीब कुमार C दे रहे हैं नेहा कुमारी C और जिन लोगों ने 38 का C लगाया है उन सभी का answer सही है 49 37 का answer एक दुकांदार एक फल खरीदने और बेचने में कम तौल का उप्योग करके 24 प्रतीसत तक दोखा दे देता है तो उसका कुलाब प्रतीसत किता है 24 प्रतीसत कम वजन यूज करता है एक दुकांदार फल खरीदने और मेंचने में कम तौल का उप्योग करता है यानि कि 24 प्रतीसत उधर से मारता है और 24 प्रतीसत मेंचने में तो उसका कुल प्रतीसत क्या है 49 का answer हो जाएगा दोस्तों यहां पर option number B हो जाएगा और राजीव कुमार, संदीव कुमार आप दोनों को सही है नेहा कुमारी आपका भी सही है option number हो जाएगा B यहां पर 40 का answer क्या होगा इसको आपको solve करना है इसको solve करके बताईए आप 40 का answer क्या होगा question number 40 का बताएं 40 का answer आना शुरू हो गया है 40 का answer हो जाएगा दोस्तों यहां पर option number 40 का ओप्शन number B निखिल राज आपका सही है और जिन लोगों ने 40 का B लगाया है उन सभी का सही है इसका answer हो जाएगा दो नवीन्तम FIFA ranking में भारत की rank क्या है अब नवीन्तम कितना नवीन्तम है यह नहीं बताया जा सकता अब आप options में से बताएं इसको 41 का answer क्या होगा 41 का answer हो जाएगा दोस्तों यहां पर option number B राजीव कुमार ने सबसे पहले सबसे सही जवाब दिया रियाज हमेदाप कभी सही नताशा आपका भी सही और बिना देर की आगे बढ़ जाएंगे आप पर किसको दक्षिन अफ्रीका के राष्टपती के रूप में घोशित किया गया 42 question number 42 जल्दी से बताएं जिन लोगों ने 41 कभी लगाया उन सबी का सही है देबोलीना आपका भी सही 42 का answer क्या होगा 42 में का answer हो जाएगा दोस्तों यहां पर option number 42 में का होगा option number B cyril renforza होगा और इसका सही answer बिना देर की आगे बढ़ जाएंगे यहां पर fruit bats cause which of the following इसका हिंदी पढ़ लेते हैं आपर English obscure है फल चमगादर निम लिखित में से किस रोगाणूं के प्राकृतिक पोसक है 43 में का answer क्या होगा 43 में का answer होगा दोस्तों यहां पर option number 43 में का होगा दोस्तों option number B प्रिटिक पोसक है फल चमगादर 44 में का 44 में का answer क्या होगा अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी को और किस नाम से जाना जाता था विलियम कंपणी, जान कंपणी, लॉड कंपणी और फिर लॉरेंस कंपणी ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपणी को किस नाम से भी जाना जाता था 44 का सही एंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर आप्शन नमबर 44 का सही एंसर C दे रहे हैं जादा तर लोग राहुल मौर, नेहा कुमारी और 44 का एंसर हो जाएगा दोस्तों आप्शन नमबर 44 का सही एंसर A नहीं होगा दोस्तों, 44 का सही एंसर B होगा जान कंपनी भारत की परवर्तिय रेल जो यूनेस्को का विश्व विरातसत स्थल है के अंतरगत कौन से तीन रेलवे आते हैं निम्न लिखित में से कौन उस तीन रेलवे के अंतरगत नहीं आता है आपको बताना है कि इन चारों में से कौन नहीं आता है उन तीन रेलवे में से जो यूनेस्को की विश्व विरातसत स्थल में आते हैं बहुत जादा important question और ऐसा question पूछा जा सकता है मनीश कुमार सिनहा आप answer करें 45 वे का answer क्या होगा रेलवे का question है बहुत जादा important परवती रेल में नहीं आता है जो की यूनेस्को की सांस्कृत विरातसत स्थल का हिस्सा है 45 में का सही answer हो जाएगा दोस्तों यहां पर option number C और कुमार सेन आपका सही है भावनीश शुकला आपका भी सही है कश्मीर रेलवे नहीं आएगा बांकी तीनों आते हैं टू ब्रिंक एंड बैंक इंडियास 1991 स्टोरी के लेखा कौन है टू दा ब्रिंक एंड बैंक इंडियास 1991 स्टोरी question number 46 question number 46 का answer बताएँ आप 46 का सही answer जाएगा दोस्तों यहां पर option number 46 का answer जाएगा दोस्तों यहां पर option number A जैराम रमेश इसका answer बताईए 176 को 2569 के अनुपात में विभाजित किया जाता है तो उनके रुपे सम्मंधित अनुपात में होंगे इसको solve करके answer बताएँ आप लोग 47 और कोई मुझे यह बता दे कि हमारे साथ कितने लोग live हैं इस समय तक 46 का A आपका सही है जिन लोगोंने A लगाए 46 का उनने सभी का सही है 47 का answer हो जाएगा दोस्तों option number C नेहा कुमारी आपका भी सही है शशी प्रेजदर्ष्णी आपका भी सही क्रशन कुमार आपका भी सही और संदीब कुमार जी आपका भी सही है 47 का answer जिन लोगोंने C लगाए है उन सभी का सही है वायू मंदल में ओजोन कुमापने के लिए UV स्पेक्ट्रोमीटर किसने विक्सित किया वो डेवलप्ड और डिस्कवर्ड UV स्पेक्ट्रोमीटर तो मेजर ओजोन इन दा एट्मोसफेर UV स्पेक्ट्रोमीटर तो 97 लोग लाइव है हमारे साथ 48 का एंसर बताएं आप लोग 48 का एंसर हो जाएगा दोस्तों अप्शन नमबर B राजीव कुमार लाल बाबू यादव संदीप आपका नहीं और 48 वे का जिन लोगोंने B लगाया उन सभी का साही है डूड वरूड आपका भी साही है डूड 48 का एंसर हो जाएगा दोस्तों याँपर अप्शन नमबर B आर्नोल्ड जे बेकमेन 49 का एंसर दो संख्याओं का गुडन फल 20-28 है दो हजार अठाइस है और लासा 49 है तो उनका मासा ग्याद करना है गुडन फल 2028 लासा 49 मासा ग्याद करना है 49 का सही एंसर हो जाएगा दोस्तों याँपर संजू कुमार 49 का एंसर तुरंद बताइए 49 का एंसर हो जाएगा दोस्तों याँपर और ऑप्शन नमबर ऑप्शन नमबर डी होगा मनीश कुमार सिना ने दिया जवाब और 49 का डी कॉशल ने दिया और शशी प्रेदर्शनी ने भी मुस्कान महर ने भी 49 का डी है सही एंसर 52 होगा इसका आगे बढ़ जाएंगे बिना देर किये इस कॉश्चन को अराम से पर लीजिए इसका एंसर दीजिए पचासमें कॉश्चन का एंसर क्चासमें कॉश्चन का एंसर किया है तो बिना देर के 51 में पर चलते हैं इसको स्किप कर देते हैं मचलियों से संबंधित अध्यान क्या कहलाता है तुरंद बताइए इसका एंसर विदिन 10 सेकेंड्स क्वेशन नमबर 51 छत्रपाल सिंग ट्रिक बिल्कूल आप एंसर बताईए और नाम लेने से कुछ नहीं होता है आपकी तयारी अच्छी हो वही अच्छी बात होगी और 51 में का एंसर क्या होगा क्वेशन नमबर 51 का सही एंसर हो जाएगा दोस्तों एक्थियोलोजी और आशा राम वर्मा का सही जवाब आया यहाँ पर 51 का सी होगा मचलियों का संबंदित अध्यान कहलाता है एक्थियोलोजी और अब सभी लोगो ने जाब देना शुरू कर दिया है बिजली के खपत का बिल इसके मापने पर आधारित होता है बिजली के बिल में हम लोग वोल्टेज में नापते हैं, वोल्टेज और ओम में नापते हैं या फिर वाट और एम्पीर में नापते हैं तो इसका सही answer जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number तहली वाट लगा है वोट लगा है वोट लगा है बिजले के बिल इसका सही answer बताईए यहाँ पर बहुत important question है question number 52 क्या होगा 52 का सही answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर question number 52 question number 52 का सही answer जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number D 1 and 4 वाट और ampere में नापते हैं यहाँ पर बिजली के बिल की खपत को और किसी ने भी इसका सही जवाब नहीं दिया निम लिखित में से कौन सा जिंक का उच्चितम स्त्रोथ है which of the following is the highest source of जिंक सबसे यहादा जिंक हमें किस से मिलता है तिरपनवे का क्या answer होगा तिरपनवे का सही answer होगा दोस्तों यहाँ पर option number B होगा ब्रिंजल होगा बैगन से सबसे यहादा में जिंक मिलता है बिना देर की आगे बढ़ेंगे इस question को पढ़िए और इसका सही answer बताएं question number 54 सही answer बताएं इसका 54 का सही answer क्या होगा 54 का सही answer 54 का यहाँ पर सही answer हो जाएगा यहाँ पर option number A और mother होगा इस इंपोर्टेंट 55 का answer क्या होगा question number 55 का answer इस अपन भॉच नहीं करेगा एस पहर नहीं करेगा ऐस यह दो जार अठारा रहा की चूबाने बार इस दो जार आटेंट गुआ कि जला है नहीं कि द्रॉंद सुलर्ट सुलर्व थे सुलर्ट जल्ला है जल्ला है जल्ला कोशन नमबर 56 का एंसर हो जाएगा दोस्तों यहां पर ए 10 मेडल जीते गए थे मैंने आपको बताया था जन्वरी की बात है यह और मतबार सिंग आपका सही सशी प्रेजर्शनी आपका भी सही और जिन लोगों ने 56 का ए लगा है उन सभी का सही है बिना देर की आगे सब्सक्राइब कर दोस्तों यहां पर केप टाउन यह वाला बताईए मनुष्की लाल रूधिर कोशिका है जिनको और बीसी रेड ब्लेट सेल्स कहते हैं उनका लाइफ स्पैन कितना होता है बहुत इंपॉर्टेंट कोश्चन यह जरूर आते हैं एक्जैम्स में लाइफ स्पैन ऑफ आर बीसी तुरंद बताईए इसको आर बीसी का लाइफ स्पैन होता है दोस्तों 120 दिन का और यहां पर लाल बाबु यादो रामन उराग ने सही एंसर दिया है डूड वरुन इस बार नहीं सही आपका इस्ट देव 58 का ए मेगा कुमारी ए और आप सभी का एंसर सही है इसका एंसर बताईए आप आप क्वेश्चन नमबर 59 क्वेश्चन नमबर 59 बताईए और जो लोगों ने अभी जॉइन किया उनसे रिक्वेस्ट है कि यार ये वाला ग्रूप जरू जॉइन कर लेना आप लोग ये वाला आर आर भी रेलवे एक्जाइम प्रिप्रेशन वाला इसको आप लोग है और इस पर अभी मैं PDF शेर करने वाला हूं इस पर्टिकुलर टेस्ट की और एंसर की भी हम लोग यहीं पर शेर करने वाले हैं तो ये गृप आप लोग जरूर से जरूर से जरूर जोइन क 59 का अंसर रोजाएगा भी फ्रीजिंग पॉइंट होगा साथमें कब बताईएं दा थेओरी ओफ मोनो पॉलिस्टिक कॉंपटीशन वाज इंफ्लूएंस्ट इन बाई दा युनाइटेड स्टेट्स किसके द्वारा जॉन रोबिंसन के द्वारा एडवर्ड चेंबरलेन के द्वारा या फिर जैन बेट्स क्लार्प के द्वारा या फिर जोशफ सूमफर के द्वारा सुजीत दास करें टेलिग्राम एड नहीं होता है तो बहुत सिंपल सी बात है यहां पर साथवें का एंसर हो जाएगा दोस्तों यहां पर आप्र अप्शन नंबर बी एडवर्ड चेंबरलीन इसका एंसर हो जाएगा क्रिशन कुमार आपका सही है, मतबार सिंगा आपका भी सही, अरुन कुमार आपका भी सही और इसका एंसर बता दीजिए आप लोग यहां पर तुरंत 2 मिनट 30 सेकंड के लिए एक सेटलाइट का बिल 25 रुपए है तो 3 मिनट 20 सेकंड के लिए मून लेक्या होगा क्वेशन नमबर 61 कैंट सरु जाएगा दोस्तों यहां पर ऑप्शन नमबर क्वेशन नमबर 61 कैंट सरु जाएगा दोस्तों यहां पर ऑप्शन नमबर बी इसका एंसर बताएए रीजनिंग का क्वेशन क्वेशन नमबर 62 और 62 का एंसर हो जाएगा बी हिंदुस्तान सोचलिस्ट 64 का एंसर क्या होगा किस सीजन में अंटार्क्टिका का होल बहुत क्लियर दिखाई देता है एक स्केंड यहां पर करेक्शन कर लें आप लोग मैंने गलती से यहां पर आपको 63 का जो है एंसर बता दिया है पर 64 का सही एंसर हो जाएगा दोस्तों आप्शन नंबर सी हो जाएगा भीशन गर्मी में ऐसा दिखाई देता है तो चंदन कुमार 64 का सी सही है 65 का एंसर बताईए कर दो जो भीशन कर दो जाएगा प्रोदी एंसर बताव कर दोस्तों आपको जो कर दोस्तों आपको जो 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 कर दो से हमों रो抗 कर दो जो जोगता है 65 का एंसर क्या होगा कर् rhy और मकुझ होगा कर दो कुछछ़ु fragrance कर दो झाल झाल कि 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 पैसे ट्वे का सही एंसर हो जाएगा दोस्ते यहां पर आप्शन नमबर कि सी सही हो जाएगा कि 65 का सही हो जाएगा ऑप्शन नमबर सी इसका बताइए चार वर्ष में 6000 रुपए की रखम 8000 हो जाती है कितने समय में उसी दर पर 525 रुपए की रखम 700 हो जाएगी कि अवाई हो जाएगी यहाएगी यहाई जाएगी किव पे जाएगी का सुच्छी की रखमाफी अजए ऑग्ट चुछाए्ट आऴची की पूछाइब जाएब बाग्स, आप टुचाएब च। कि जी स्क्राइब कर दिए तो एक बार अपना भी आप लोग देख लिए और यूटूब पर दिक्कत होती है स्ट्रीमिंग के दवरान हो सकता है आपका भी दिक्कत कर रहा हूँ तो एक बार आप लोग रिफ्रेश कर लेना और फिर मेरे को बताईए कि क्या अभी भी दिक्कत कर रहा है लगब चार साल आरा है कि 66 का सही एंसर हो जाएगा यहां पर दोस्तों आप्शन नंबर भी चार साल हो जाएगा कि आई सी ए चार के अगले अध्यक्ष कौन होंगे कि साटवे का एंसर क्या होगा तुरंद बताईए साटवे कैंसल हो जाएगा यहां पर दोस्तों आप्शन नंबर ए अर्विंद पी जामकीर कर हो जाएगा 68 का बताईए काउन सी राज अगले पांच सालों के लिए होकी टीम को प्रायोजित करेगी क्वेशन नंबर 68 68 का बताईए हैं पर क्वेशन नंबर 68 का एंसर क्या होगा क्वेशन नंबर 68 का सही एंसर दिये धरमेंद्र मांडाल ने और उन्होंने 68 का डी लगाया है और इसका सही एंसर हो जाएगा दोस्तों आप्शन नंबर डी ओडिशा संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा क्या है जल्दी से बताईए इसको UAE की मुद्रा क्या है 69 का सही एंसर क्वेशन कुमार ओडिशा सही एंसर नताशा सर्मा 68 का डी सही और अभिनीत गुपता ने 69 का सबसे पहले जवाब दिया दरहम इसका सही एंसर होगा अभिनीत गुपता सबसे पहले सबसे सही एक वस्तू के लागत मूले एवं विक्रे मूलिक अनपात 10 बटे 11 है तो लाब का प्रतीसत तुरंद बताईए इसको बिना देर किये देखते ही बताईए नताशा सर्मा 69 का डी आपका नहीं सही है जिन लोग उने दरहम लगाया है उन सभी का सही है 69 का ए सत्तर का सही जवाब हो जाएगा यहां पर दोस्तों अप्शन नंबर सत्तर का सही जवाब जाएगा दोस्तों बिना देर कि अप्शन नंबर ए 10 प्रतीसत हो जाएगा और यहां पर 71 का सही एंसर क्या होगा विश्वत रेखा पर नीत कोण का मान कितना होता है क्वेश्चन नंबर 71 एक्वेटर पर कितने डिगरी होता यह बताना है 71 का सही एंसर हो जाएगा दोस्तों यहां पर आप्शन नंबर 71 का सही एंसर हो जाएगा दोस्तों यहां पर आप्शन नंबर ए हो जाएगा भोला आजमी ने सबसे पहले सही जवाब दिया अंकित अंकूर बलियान ने भी सही जवाब दिया है आपर 72 का बताईए उत्प्रेरक ऐसा पदार्थ है जो रसाइनिक अभिक्रिया के वेक को घटाता है बढ़ाता है परिवर्तित करता है या फिर उप्रोक्त में से कुछ नहीं करता है 72 का सही एंसर तुरंद बताईए बहुत जरूरी कोश्चन इस तरह का कोश्चन पूछा जा सकता है 72 का सही एंसर हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों अप्शन नमबर अनीश सर्मा ए नहीं होगा यहाँ पर 72 का भोला आदमी ने C लगाया है और उनका एंसर सही है राजीव कुमार बानोई उनका भी सही है 72 का सी होगा कैटलिस्ट केवल घटाता है बढ़ाता भी है और दोनों काम करता है दो तरह के कैटलिस्ट होते बिसिकली घटाने वाले भी और बढ़ाने वाले भी LPG में मुखिता क्या होता है which case is mainly used in LPG 73 का सही एंसर हो जाएगा यहां पर दोस्तों ऑप्शन नमबर 73 का क्रिशन कुमार ने दिया सबसे पहले इनका एंसर C है और ब्यूटेन इसका सही एंसर है अब इलाश कुमार जी आपका भी सही है 74 का एंसर क्या होगा यदि दो अंकों वाली संख्या का अंक अदल बदल दिया जाता है और नई निर्मित संख्या मौलिक संख्या से 18 जादा है तो यदि अंकों का योग 8 है तो भातिक संख्या क्या थी क्या रही होगी संख्या वो बताना है 74 का एंसर हो जाएगा यहां पर अप्शन नमबर 24 में का एंसर क्या होगा 74 का एंसर हो जाएगा यहां पर अप्शन नमबर C और अंकित शर्मा का जवाब सही है जैन भजन का जवाब सही है 74 का एंसर हो जाएगा दोस्तों अप्शन नमबर C 75 का बताईए कोश्चन को पढ़ लीजिए आराम से इसका एंसर देदेजिए एक साल पूर्व एक माता अपने पुत्र से चार गुना बड़ी थी छै वर्ष बाद उनकी आयू उनके पुत्र की आयू के दो गुने से पांच वर्ष जादा है तो उनकी आयू का वर्तमान नपात क्या होगा क्वेशन नमबर 75 का बी दिया चंदु कुमार ने मतबार सिंग ने दिया है शिव कुमार ने बी दिया है और बहुती सही बहुती सही से काम किया इसको हम लोग आप्शन से करते हैं भुलर साप का भी एंसर सही है आप्शन नमबर बी होगा पिछहत्तर का इसका एंसर बताईए चिहत्तर का सही जवाब तुरंट बताईए तुरंट चिहत्तर का सही जवाब हो जाएगा यहां पर आप्शन नमबर बी यहां पर सही होगा सेवन बाई थ्री चिलका वन जीव अभ्यारन किस राज में है चिलका वाइड लैफ सिंचुरी सहसत्तर का एंसर क्या होगा चिहत्तर कभी सही है सभी का अभिनीद गुपता आप कभी सही सुधा कर आपका नहीं मतबार सिंग चिहत्तर कभी चिलका वन जीव अभ्यारन चिलका वाइड लैफ सेंचुरी कहां पर है तुरंद बताई है हम लोग आगे बढ़ते हैं आपर सहसत्तर का एंसर ओडीशा होगा देबोलीनर आपका सही है और 78 का एंसर बताई है बाप लोग 78 में का एंसर तुरंद बताएं रूड ल्यूबर्स का निधन हो गया वे किस देश के प्रधान मंत्री थे 78 का एंसर हो जाए गया आपर दोस्तों आप्शन नमबर डी वेस्ट्रॉन का रसाइनिक नाम क्या है वेस्ट्रॉन का रसाइनिक नाम वेस्ट्रॉन का रसाइनिक नाम है दोस्तों यहां पर आप्शन नमबर भी यहां पर सही है ECG का फुल फॉर्म Electrocephalogram, Electroscopograph, Electrons, Cardiograph या फिर Electrocardiograph क्यों नमबर 80 का सही एंसर हो जाएगा यहां पर आप्शन नमबर D सही होगा, Electrocardiograph इसका सही एंसर होगा Highest value of fraction किसमें से है A में, B में, C में या D में 81 का सही एंसर है यहां पर आप्शन नमबर B और यहां पर जिन लोगों ने 80 का B लगा है उन सभी का सही है अंकित आप का भी सही अंकित शर्मा इसको बताएए यहां पर 82 2 3 3 2 2 2 2 Đ 82 का सही answer हो जाएगा यहां पर आप दोस्तों option number 82 का यहां पर सही answer हो जाएगा यहां पर none of these और इन में से कोई भी नहीं होगा 82 का यहां पर D होगा 83 का answer बताईए आपर रभी क्रॉप कौन सी नहीं है 83 का answer क्या होगा कि क्वेशन नमबर 83 का सही answer हो जाएगा यहां पर दोस्तों option number D जूट नहीं होगा और अनीश सर्मन ने सबसे पहले इसका जवाब दिया कि राश्टपती बनने से पहले भारत रत्न का अवार्ड किसे मिला जाकिर हुसायन को राजिंद प्रसाथ को डॉक्टर राधा कृष्णन को या फिर वीवी गिरु को 84 का सही answer क्या होगा 84 का या पर सही answer दे दिया है अनुच कुमार ने राजीव सिंग ने और दोनों का answer सही है डॉक्र एस राधा कृष्णन इस question का answer होगा शिवानी दुबे आपका भी सही है 84 का सी भारत में सबसे बड़ा जंजाती है समूह कौन सा है तुरन बताईए इसको 85 का सही जवाब क्या होगा 85 का सही जवाब हो जाएका दोस्तों यहां पर option number अनीश सर्मा बिल्कुल सही जवाब 85 का गौन्ड होगा और गौन्ड जंजाती जो है भारत में सबसे अधिक है सबसे बड़ा हिस्सा International Federation of Football Association FIFA का मुख्याले कहां पर है इसको तुरंत बताईए यहां पर और मैं आपको बहुत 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 बार बता चुका हूं अपने करेंट अफेर्स के वीडियो में फीफा का हेड़कॉर्टर फीफा का हेड़कॉर्टर दोस्तों यहां पर 86 का एंसर क्या होगा 86 का एंसर दोस्तों अभिनीत गुपता ने सबसे पहले सबसे सही जवाब दिया इसका एंसर हो जाएगा दोस्तों अप्शन नमबर डी 86 का डी मोहमद मुनाजीर ने भिदिया है जियूरिक में है जयव एंधन पर अंतर राश्ट्री सम्मेलन कहां पर आयो जित किया गया तुरंद बताईए इसको करेंट अफेर्स का कुश्चन तुरंद बताईए इसको 87 का क्या एंसर होगा 87 का यहाँ पर एंसर होगा दोस्तों अप्शन नमबर 87 का एंसर हो जाएगा दोस्तों अप्शन नमबर डी और अजोदिया यातिन ने दिया सबसे पहले ऑप्शन नमबर डी 87 का डी सही होगा नई दिल्ली एंसर होगा इसको बताईए एक हजार करोड रुपए की विकास पर योजना है किस योनियन टेरिट्री पर मोधी जी ने शुरू की 88 का एंसर 88 का एंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नमबर 88 का सही एंसर किसी ने भी नहीं दिया अब तक 88 का सही एंसर हो जाएगा यहाँ पर और ऑप्शन नमबर ए दमन एंदियू सुसाइडल बैक्स और सेल कोशिका की आत्महत्या थैली 89 का एंसर आशाराम वर्मा ने सबसे पहले दिया है अनीश शर्मा ने सबसे पहले दिया शिवकुमार कैसा 90 का एंसर क्या होगा 90 का एंसर आशाराम वर्मा ने सबसे पहले दिया है C होगा एबलेटिव लेंस और सबसे पहले इनका जवाब आया है राजीव कुमार बन बोई बी एसा 21 का एंसर क्या होगा 21 का एंसर क्या है एक क्यानवे का एंसर क्या होगा A B का अनुपात 7 बते 9 B C का 3 बते 5 और A B C का कितना है एक क्यानवे का सही एंसर हो जाएगा यहां पर दोस्तों अप्शन नमबर C हो जाएगा यहां पर 7,9,15 इसको बताइए आप लोग आप जोइन करने तुरंट अभी जाके इस वाले ग्रूप को आप लोग जोइन करने इसको अभी के अभी तुरंट आप लोग जोइन कर लीजी जिनका नहीं जोइन हो रहा है अभी मैं थरीका बताने वाला हूँ लाइफ्क्रेश्यम के खत्मोने के बाद 92 क क्या होगा 92 का सही veg 93 होता है, expectancy, elastic होता है, full complete होता है, full elastic होता है, या फिर unit elastic होता है, 93 93 का सई answer क्या होगा 93 का सही answer क्या होगा Horizontal Demand Curve कैसा होता है क्या है क्या है अधा है अधा है अधा है अधा है अधा है अधा है Horizontal Demand Curve कैसा होता है Completely Elastic Apexacrux Full Elastic Straight Line healthy 93 का सही answer हो जाएगा दोस्तों option number B और यहां परंकीत शर्मा ने सही जवाब दिया इसका नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्ते निर्जारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है Which is the competent body to determine the condition to obtain citizenship in India 94 का सही जवाब है दोस्तों option number 94 का सही answer दोस्तों option number C पार्लियमेंट और पार्लियमेंट जिन लोगों ने लगाया उन सभी का सही है यहाँ पर 36 मांग का वक्र में थोड़ी सी confusion हो गई यहाँ पर 93 का C होगा full elastic होता यहाँ ठीक है 95 भारत का सबसे बड़ा संग राज कौन सा है 95 का सही answer क्या होगा मैचिंग करना इसकी सहायक नदी को मुख नदी से मैच करवाना है और option में से इसको सही बताईए कौन सो सही पर रही है बताना है basically यहाँ पर question number 96 का answer तुरंत 97 का बताईए भारतिय मूल के किशोर अक्षय रूपा लेरिया ने किस देश में सबसे कम आयू में करोड़ पती बनने का किरतिमान बनाया question number 97 किस कंट्री में अक्षय रूपा लेरिया 97 का answer क्या होगा 97 का answer हो जाए गया यहाँ पर दोस्तों option number C ब्रिटेन 98 का बताईए अविलास कुमार 97 का C सही है 98 का answer बताईए विच इंडिजीनेस बिल्ट वार्शिप एरक्राफ्ट was inducted to Indian Navy by the Union Defense Minister निर्मला सीता रमन इन ओक्टूबर 2017 टू नोट सेवेंटीन 98 का answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number C और पाल सिंग ट्रिक ने इंपोर्टेंट है यह बहुत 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 ज्यादा इंपोर्ट निन्यानबे का answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर question number 99 क्या option होगा यूजेनिक्स और सवे का answer आप लोग बता दीजिए अगर यूजेनिक्स सवे का answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option number सवे का answer क्या होगा सवे का answer हो जाएगा दोस्तों नंबर भी हो जाएगा यहाँ पर 62 इसका सही की जवाब है और दोस्तों हमारा या अखरी question था साढ़े सीज्ट का कर लिजेए रे